राजनेती खेतर में हमारे देदी पिमा नक्षत्र की तरे यहां के राजनेताओं ने अपनी पहचान बनाई स्वर्गी सकलेचाजी ने पेले उपमुख्यमंत्री संवीत सरकार्ण बाद में मुख्यमंद्री फिर बाद में सुंदरलाल पटवाजी और ग्यारा बाद लोकसवा का सुनाव लड़े रो आड़ बाद जीत का पर्चन फेराया करगी लक्षनाइन पाने जी को कौन भूल सकता है जिनने उप्चनाओं में सीधे सीधे मुख्यमंद्री के पदपाले कांगरेश के प्रत्याशी को भाजपा या उसकी पुरवर्ती जन्सन के जमाने की अपनी जीत से धूल चटाने का काम किया था ये वो धर्ती है मुझे इस बात की भी प्रसनता है जिनकी वाणी के माद्जम से ऐसा लगता था कि जब वो बोलते हैं तो बोलनी रहे बंडुक की गोली छूट रही है इस स्वरगी खुमान सिंग सिवाजी के पुरसार्थ और प्राक्रम की धर्ती मैं किस-किस का ना उलूँ लंबी लाईन है भादवा माता और आंत्री माता ने जो आसिरवाद आप पे लुटाया है वाकई उसका कोई जवाब नहीं है दुनिया के कोई लोग नीमच से हम ये मान के चल सकते हैं कि नीमच की धर्ती पराक्रम और पुरुसार्थ के लिए ज सही अर्थ में जहां मालवा किसको कहेंगे मालवा मालवाले को कहेंगे और मालवा के मालवाला ढूंड़ना हो तो नीमच से बढ़कर के कोई इस्थान नहीं होता है जिसके आपने हाथ में यस है किदर कोन सा काम छोड़ो हमारे मंतर विराजवान हमारे वरिष्ट नेता अलग अलग डाइत्तों का निर्भन कर चके आपके लोगप्री सांसद मेरे अभिन्यमित्र मानिस सुधिर जी बुपता अभिनन्यन करे सुधिर जी का मेरे साथ बहुत लंबी अच्छी दोस्ती के साथ मंतरी मंडल में भी रहे हमारे आपके अपने नेता जावत के लोगप्री विधायक मानि ओम्प्रका सकले चाजी जो कलपना सीलता के अदभुत धनी है इस अउसर पर विध्यारती परिशत के जमाने से मेरे साथ कदम से कदम मिलाकर के काम करने वाले भोले भंडारी दिलिक परिखार दी और हम तो अभी आलब राम मंदिर को हो गया और राम मंदिर के बाद जहां हमको चलना है जमना जी का क्रश्न का नईया सबकी आखों का तारा आपके मादों वहिया भगवान के नाम रासी मनासा के हमारे बहुत जुझारू नेता इस अउसर पर यहाँ पर हमारे कोड़ विजायक माननी मंसोर के बेठे हैं माननी चंदर सिंग जी उनका अब इहन्दन करें जिलाद्यक्ष पवन जी पवन पुत्र हनुआन की हम सब जानते भगवान की लीला ऐसी है कि हमारे अपने सब के नाम भी भगवान की उस्तनातन संस्क्रती को जहजे कार करते हुए एक पंध दो काज करते वो सब को यस मिलता और जो काम में जख्षता हासिल करते हैं कोई बात नी असपाल जी परमात्मा आपको अगली बार हमारे साथ ख़ला करेगा जोड़ार अपिनन करें यस पाल जी के लिए नगरपालीका के अध्यक से काम करते करते हैं अपने विदान सबा में अपने काम के माज़न से पेचान बनाने वाले और हम सब के परिशत के समय के नेता मदन जी जोरदार अभिनंदर करो मदन जी का हमारे भौध अच्छे नेता मदन गाठोड जी यहां की नगरपाली का चे अध्यक्ष अब तो स्वाती नक्षत आनेई वाला है स्वाती बहन जी स्वाती चोपडाजी के लिए अभिनंदर करे सज्जन सिंग चोहान पूरे मंच के लिए नाम दूआ तो लंबी सूची है एक बार पूरे मंच के लिए करतल धनी से अभिनंदर कर दे भाजपा की सरकार और प्रचंड भहुमत के साथ वो भी हमारी कितनी सारी चुनोतिया थी नरेल मोजी जी का जवाब नहीं इस बात में तो मानना पड़ेगा एक बार फिर अभिनंदर करें नरेल मोजी जी को लेकर ये जो जीत हांसिल हुई बरतमान में भारती जन्ता पालिटी को इस जीत के पीछे कई कारण है और उन कारणों में अगर अपने विस्तार से जाएं तो कई चुनोतिया भी मिलेगी दोनों तरब आप देखते जाओ 18 के समय हमारे अपने कुल 5 विधाय कम हुए लेकिन सरकार जो बना के गए वो सरकार कर बनाते बनाते जितने जूट बोल सकते थे जूट का पहाल ख़़ा कर दिया और जूट के पहाल के अधार पे सरकार बना ली लेकिन सरकार अपने भजन से ही गर गई कोई दोसी नहीं उसमें और हम सब देख रहे हैं उसमें लेकिन जब दुबारा सरकार बनी मैं पुरू मुख्यमंद्री मानि सुरासीजी को भी धन्यवाद देना चाहूंगा जिनों कठिन काल में सरकार बने और जन्ता की आसा अपेक्षा के अधार पर कोवीट के समय की चुनोतियों से भी निफ्टे और कोवीट की चुनोति के बाद सरकार चला करके हमारे विकास के पहियों को भी निरुखने दिया एक बार अभिजिन्दन करें हमारे अपने भाजपा के यसस्षी पुरुधायकी के लिए मैं आपको धन्यवाद इसलिए भी देना चाहता हूं जब हमने जो जो कहा यसस्षी प्रधान मंत्री के नेत्रत में आप लाइन से उठा के देख लो माननी प्रधान मंत्री ने जो अपनी सरकार बनाई वो सरकार बनाने के समय जो गवरानवित करने वाला सबसे बड़ा पक्ष है वो पक्ष क्या था लगबक चोरासी को छोड़ दो वो भी स्वर्गी इंद्रा गांदी जी का दुखत निदन हुआ और जनता की साहनवूती कांग्रेश को मिल गई उसका परिणाम रहा कि उस समय लोकसभा में बहुमत के साथ सरकार बनी उसके पहले जाओ तो कांग्रेश लगातार बहुमत के आसपास या नीचे बेढ़ती थी लेकिन उसके बाद और स्थिंता का दोर चला गड़बंदन की सरकारों का दोर आया और यसस्वी प्रधान मिंत्री माननी स्वरगी भारत रत्म लालकष्ट अरवानी जी के साथ जिनकी जोडिम अलगी पहजानी जाती थी कोई नेता में नेता कैसा हो सकता है स्वरगी अटल बिहारी वाइश्पई की सरकार मैं उनको भी इस्मरण करूँ है जिन्होंने हमारे लोकतंत्र के अंडर जो मूल जरूरत थी ये ग्रामीन छेत्र का जिला है बड़े वेमाने पर ओस्दी की खेती करते हैं लेकिन गाउं में मनुष्य नहीं रहते हैं दुरभाकिक साथ केना पढ़ रहा के कांगरेस ने सेतालिस से सरकार बना करके जब तक की अटल जी की सरकार लियाई गाउं वालों को सड़क भी नसीब नहीं होने दी तो दान बंदरी सड़क का रूप में बड़ा योगदान अगर किसी ने दिया है तो हमारे अटल ब्यारी वाजपई जी की सरकार के माध्यम से मिलाई शवर्ग अटल ब्यारी वाजपई ने कहा कि अगर भारत का विकास करना है तो भारत का विकास बगेर गाउं के विकास के संभव नहीं हो सकता गाउं को छोड़के कोई कैसे बर सकता है गाउं का विकास सच्छे अर्थ में भारत का विकास है और जो अटल जी सोचते थे वोई श्वर्गी महात्मा गांदी जी ने कहा है भारत को समझना तो भारत के गाउं को समझना होगा भारत के गाउं में भारत की आत्मा बस्ती है लेकिन बड़े दुर्भाकी के साथ कहना पढ़ रहा है महात्मा गांधी जी की बात तो भी कांग्रेश के लोगों ना इस्मरंग नी किया महात्मा गांधी जी तो प्राण भी छोड़ दिये तो हेराम करके छोड़े राम राज जी की कलपना करने वाले महात्मा गांदी फूरे देश के अंदर सद्भाव की बात करते थे लेकिन बड़े दुर्भागी के साथ केना पड़ रहा है कि हमारी सनातन संस्क्रती को भी लज्जित करने का काम किसी ने किया है तो ततकालिन और पुरवर्ती समा सभी सरकारों में किया है यद भी मेरी मर्यादा है लेकिन फिर भी ने बोलना चाहूंगा जब बदला समय और नरेन मौदी जी का समय आया और नरेन मौदी जी ने जिल्दन से पुरे देश के सामने विशे रखा है कि देश को आगे बढ़ाना है, 21 सदी में भारत को मजबूत बनाना है, अपने इस बदलते दोर में भारत की ताकत का सही उप्योग करना है, तो कांगरेश की नकारा सरकार को हटाना पड़ेगा, कांगरेश की कुशासन की नीतियों को बदलना पड़ेगा, जनता को साथ में ल करिए 2014 की सरकार बनी और पहली बार पूर्ड वहुमत की भाजपा की सरकार बनी जिसके माज़न से मोदी जी ने पूरे देश में तो क्या दुनिया में एक नया भूप देख करके सबको एहसास करा दिया वो रिजन्ट कैसा आया था मायावदी मुलायम सिंजी तमाम विपक्ष नेता पलट पलट के देखते लिए कि रिजन्ट आया तो आया कैसे यह हो कैसे गया क्योंकि जब जोड के चलते थे वह इस डल के लोग हो या उस डल के यह माइनरिटिस के वोट यह गरीद के वोट यह इस जाती के वोट यह उस जाती के वोट उनका समीकर उसी के आसपास च लेकिन तबु राम जी की जैजे कार करने वाले लोग शक्य अरथों में जब आये। एक एक परिशाली का दिगाकरण करेंगे « इसलिए वो पांच साल नरिन वोडी जी के जो निकले वो पांfish साल में भारत ससक्त बनेगा इस गिसामे कदम बढ़ना शुरू किये और हमने देखा है मोदी जी के उस केनियोर में एक के बाद एक जो जरूरी नियने करना थे वो सारे नियने मोदी जी करने लगे लेकिन पूर्ण बहुमत के साथ उनका ये भी एहसास था कि जे 2003 के बाद से 2004 के बाद से 2014 की जो कांगरेज की सरकार थी उसकी नकारत मता क्यों हटाने का योगदान मानी मोदी जी को था लेकिन जाते जाते जब लगा के हमारे अपने धीरे धीरे भारत सबल बन रहा है सक्षम बन रहा है आप सब याद करो 5000 साल पुराना भगवान कृष्ण का काल कंस के काल में भी भगवान कृष्ण ने अपने समाज का आत्मिस्वास बनाने के लिए गोपाल कृष्ण ने जमना जी में कालिया नाक के उपर नाच करके और मित्रों के साथ हम कठीन चिनोति को भी पार कर सकते समाज का विश्वास बनाकर बताया था म समय की ताकत समाज की शुनोति में इंड़ के उठाशन को शुनोति दे करके उस समय भी समाज की ताकत का हैसास कराया था इसी पेकार से नरेंज मोदी जी ने हमारी बार्डर पर जो पडोश के दुस्मन हमारे सेलिकों का सरकार्ट के लियाते थी आतंगवादी घटना होती थी इन घटनाओं का मूँ तोड जबाब देते देते जो बताया वो सर्जिकल स्ट्राइक वो एर स्ट्राइक पूरा देश नरेंज मोदी जी को सिराखों में उठा करके 2019 के प्रचेंड महुमत के साथ फिर सरकार में लाया और दूसरी बार सरकार में जैसे ही आये मोदी जी तो जो हमने 1951 में कहा था कि जवाला नहरू जी यह आप भोज जलत कर रहो यह धारा 370 यह देश का दुर्भाग की साबित होगी एक देश में दो निसान, दो विधान, दो प्रधान यह नहीं चलना चाहिए लेकिन दुर्भाग की के साथ तब उन बात का मख़व लुड़ा गया था लेकिन धन्य है डाक्टर मुखर जी जिनने कहा के जो मैं कह रहा हूं वो सत्य है चाहे मेरे प्राण चले जाए लेकिन मैं देश के ऐसे मामलों को अवाइड नहीं कर सकता हूं भारत सरकार के मंत्री मंडल में से इस्थीवा दे करके अपने प्राणों के आहूती दे करके जो देश के सामने उढ़ारे निपेस किया वो परिणाम हमने देखा कि उस समय बताई गई चुनोती 40,000 से जादा देश भक्तों को कस्मीर की आतंतवादी घटना में चाए पुलिस के कर्मी हो चाए सेन्य कर्मी हो चाए नागरी हो सबको अपने प्राणों की आहूती दिला पड़ी ये पाप किसके मात है ये कांगरेस के मात है और मुझे इस बात का गर्व है जैसे ही दूसरी बार सरकार बनी जो हमने कहा तो ये दिखाया कशमीर को धारा तीद सो सकतर से मुख्त करके दिखाया ये साफ आप ये सबसे अच्छा केंद रहे ऐसे कस्मीर स्वर्ध का चुकड़ा माना गया तो उसको मुक्त कराने के लिए कोन रोक सकता था लेकिन जर्वत थी नरे निमोदी नर भाद्दूर जी की जिनके कारण से ये हमको गर्व और गोरों मिला हमारी सरकार में कितना दम होता है इसका नेड ठरों 11370 के बाद सुप्रिम कोड़ ने फेसला दिया भग्वान राम का बड़ा जाजाय स्री राम और जाय स्री राम का नारा लगाने से हमारे अपनें उस अंतरंग संबन तक जूर जाते हैं जो राम राजी की कालतना करते हैं राम राज्य की काम ना करते हैं, मुझे इस बात की प्रसंदता है, सुप्रिम कोड ने फेसला दिया भगवान राम का, लेकिन सुप्रिम कोड ने फेसला तो तीन तलाक का भी दिया था, मुस्लिम बहनों की इज़त का भी, तब भी पूर्ण वहुमत की सरकार था, लेकिन उस सरकार चाहती है सरकार में दम होना चाहिए जिस पर इतनी बड़ी भोसंक्य आवादी भरुसा करती है